Hey guys, welcome to StudyIQ। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kasowal enclave के बारे में, जिसको रिसेंटली परमानेंटली कनेक्ट कर दिया जा चुका है with the rest of India. ये बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट है और इंपॉर्टेंट टॉपिक है for UPSC perspective as well, specially mains paper 3 subsection infrastructure. Now सबसे पहले ये जो वीडियो रिलीज करी है BRO ने, आप इसको देखिए। नाउ ये video by the way share करी थी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के स्पोक्समैन ने। मुझे ये काफ़ी अजीब लगता है कि ऐसी ट्वीट्स पर, ऐसी वीडियोस पर लाइक शेयर इतने कम होते हैं। वैसे अगर कोई क्रिकेटर या फिर कोई और सेलिब्रिटी एक बहुत ही सिंपल सी ट्वीट कर दे तो वहाँ पे 10,000, 50,000, खैर कंट्री है हमारी, it speaks a lot about our patriotism. खैर अभी के लिए यहाँ पे आप देखिए तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के स्पोक्समैन ने यहाँ पे लिखा है कि BRO India has constructed and opened a new permanent bridge on the river Ravi connecting Kasowal Enclave in Punjab to the rest of India much ahead of schedule. The enclave is around 35 square kilometer. देखो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एनक्लेव है पाकिस्तान बॉर्डर के करीब। ये काफ़ी बार because of high level of water India से आप कह सकते हैं डिस्कनेक्ट हो जाता था। अब फाइनली हमने एक परमानेंट bridge यहाँ पे बना दिया है और ये मैं कहूँगा it is very important for India strategic needs और कमर्शियल इंटरेस्ट्स। डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को इन डेप्थ, काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। So a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, Telegram app पर जाइए, यहाँ पे सर्च करिए Dhawan sir, join this Telegram channel for the latest notification of every video I upload. इस सब के अलावा studyiq की ऑफिशियल ऐप आ चुकी है, go to Google Play Store, download our app. यहाँ पे आप हमारा flagship UPSC कोर्स परचेज कर सकते हैं at a very attractive price. Now सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि bridge की जो टोटल लंबाई है ये है 484 मीटर्स। This is very important. और ये जो लोकेशन है इसकी ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पंजाब में गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट। ज़्यादातर BRO के अगर हम देखते हैं प्रोजेक्ट तो या तो लेह में होते हैं या फिर अरुणाचल प्रदेश, आसाम में, मगर ऐसा नहीं है। इनके जो आप कह सकते हैं बहुत से प्रोजेक्ट्स, बहुत सी सड़कें, इनकी ब्रिजेस वगैरह पूरे india में बन रहे होते हैं इन वेरियस स्टेट्स। तो अगर हम नॉर्दर्न पंजाब में जूम इन करें, यहाँ पे आप देख पाएंगे यह है गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट, ये पाकिस्तान की बॉर्डर यहाँ पे आ गई, ये लाहौर है, यहाँ पे इस्लामाबाद पाकिस्तान की कैपिटल, और यहाँ पे आप देख पाएंगे नीचे, यहाँ पे एक्चुअली थोड़ा सा नीचे आपको दिखेगा दिल्ली। और यहाँ पे आप देख पाएंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नदी जा रही है। ये नदी कौन सी है? ये है रावी रिवर, ठीक है।
अब पास में आप एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकेशन देखोगे, ये आपको दिख रहा है यहाँ पे करतारपुर, ठीक है, ये करतारपुर है और ये है डेरा बाबा नानक। यहाँ पर रिसेंटली क्या कंस्ट्रक्ट हुआ है, करतारपुर कॉरिडोर, तो इसी के पास जो bridge है ये बना है। देखो यहाँ पे आप देखोगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एनक्लेव है। पाकिस्तान की साइड ये कहते हैं जसार एनक्लेव, हमारी साइड हम लोग इसको कहते हैं, हमारी साइड हम लोग इसको कहते हैं kasowal enclave. अब काफ़ी बार क्या होता है, जब रावी नदी का पानी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है या फिर फ्लडिंग हो जाती है, तो यहाँ पर जो छोटा सा एनक्लेव है ये बाकी india से ऑलमोस्ट कट जाता है। एक यहाँ पे हमने पुराना सा bridge बना रखा था, मगर वो कहीं से भी काफ़ी नहीं था टू मेक श्योर कि ये एरिया बाकी india से कनेक्टेड रहे। तो फाइनली अब हमने क्या किया है कि रावी नदी के ऊपर से ये 484 मीटर्स का bridge कंस्ट्रक्ट कर दिया है ताकि ताकि kasowal enclave हमेशा india से कनेक्टेड रहे। और जो bridge बनाया है बहुत ही ज़रा मैं कहूँगा हैवी ड्यूटी bridge है, क्लास 70 परमानेंट bridge है। तो मतलब कि कल को अगर मान लो हाइपोथेटिकली स्पीकिंग आर्टिलरी गन्स या फिर कुछ आर्मी को भी मूवमेंट करनी है, हैवी मूवमेंट, तो इस bridge से आराम से वो कर सकते हैं। हालांकि आप ये मान के चल लीजिए अगर यहाँ पे मूवमेंट होती है इस bridge पे आर्मी की, तो मतलब कि युद्ध काफ़ी ज़्यादा एडवांस स्टेज पर पहुँच चुका है। इससे पहले अगर हम देखें तो 1965 में जो वॉर हुई थी अगेंस्ट पाकिस्तान और 1971 में, दोनों टाइम इस एनक्लेव का क्रिटिकल रोल था, क्योंकि आपको अगर india की साइड से कसोवाल से आपको अगर अटैक करना है इन पाकिस्तान जसार या फिर नारोवाल, तो ये सबसे बेहतरीन लोकेशन है। तो हम लोग स्ट्रैटेजिकली ये एक्सेप्ट नहीं कर सकते कि ये एरिया कभी-कभी हमसे डिस्कनेक्ट हो जाए। अब ये तो हमने बात करी है मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू की। इस सब के अलावा ये जो मैंने आपको ज़मीन दिखाई दी अभी मैप में, ये काफ़ी फर्टाइल है। यहाँ पे एग्रीकल्चर हो सकता है, तो फार्मर्स काफ़ी बार चाहते हैं कि यहाँ पर जो उनकी ज़मीन है वहाँ पे एग्रीकल्चर करें, हार्वेस्ट करें। तो सिंस ये एरिया काफ़ी बार बाकी india से डिस्कनेक्ट हो जाता था, तो काफ़ी बार फार्मर्स यहाँ पे फार्मिंग करते नहीं थे। अब जो ये bridge बन चुका है तो फार्मर्स यहाँ पे आएंगे, एग्रीकल्चर करेंगे, हार्वेस्ट करेंगे, तो कमर्शियली भी हम यहाँ पे इस लैंड को प्रॉपरली यूज़ कर पाएंगे। और जो ये bridge बनाया गया है, ये बनाया है बीआरओ ने under project Chetak. BRO by the way border roads organisation, इसको फॉर्म किया गया था 7 मई 1960 को। और आज के समय बीआरओ के अंडर टोटल 18 प्रोजेक्ट हैं। और जो ये 18 प्रोजेक्ट हैं ये india में वेरियस स्टेट्स, वेरियस रीजन्स को कवर करते हैं। फॉर एग्जांपल ये आपके सामने ये मैप है, ठीक है। अगर हम बात करें प्रोजेक्ट चेतक की, जो 18 प्रोजेक्ट्स में से एक प्रोजेक्ट है, तो प्रोजेक्ट चेतक के अंडर आता है हरियाणा, राजस्थान और पंजाब, ये सारा एरिया। तो यहाँ पर जो भी bridge, जो भी पुल बीआरओ बनाता है, ठीक है, सिर्फ बीआरओ बनाएगा, वो आएगा अंडर प्रोजेक्ट चेतक। इसकी फंडिंग होती है सीधा सेंटर से। फॉर एग्जांपल अब ये जो bridge बना है इसमें टोटल हमारा खर्चा हुआ है करीब 18 करोड़ रुपए। सो यहाँ पे आप देख पाएंगे, अब मान लो कल को महाराष्ट्र में अगर कुछ प्रोजेक्ट होता है तो इसको हम कंप्लीट करेंगे under project Hirak. Similarly Arunachal Pradesh में कल को कोई bridge, सड़क बनती है बाय बीआरओ, तो वो होगा अंडर प्रोजेक्ट अरुणांक। सिक्किम में अगर कुछ बनता है तो अंडर प्रोजेक्ट स्वास्तिक। और ऑफकोर्स जैसे मैंने आपको बताया, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा में प्रोजेक्ट चेतक। तो एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपको वैसे अठारह याद करने की आवश्यकता नहीं है, आप जो न्यूज़ में रहते हैं वही याद रख लो। फॉर एग्जाम्पल प्रोजेक्ट अरुणांक तो बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, make sure to remember this. उस सब के अलावा प्रोजेक्ट चेतक भी अब आप याद रख सकते हैं। और लेह के आसपास जो bridge बनते हैं वो होता है अंडर प्रोजेक्ट हिमांक। ये तीन याद रख लो, this is more than enough for exam perspective. So ये है इस वीडियो का अंत। उम्मीद करता हूँ यहाँ पे आपको कुछ नया जानने को मिला होगा। Thanks for listening and as always God bless you all.